आज मैं आपसे रेबिट वाला topi ka design लेकर आई हूँ। ये topi आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं, फंदे कम ज्यादा कराकर। ये मैं हरारी 6 मंथ से 1-1.5 साल का बेबी के लिए बना रही हूँ। ये topi मैं कई बार बना चुकी हूँ, पर आपसे पहली बार शेयर कर रही हूँ Dipa knitting चैनल में। अब देखिए ये जो topi है सुबह बनाएंगे तो शाम तक ये बनकर रेडी होता है। बहुत ही कम धागे से बहुत ही जल्दी जल्दी बनने वाला ये topi ka design मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ। ये topi आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं। अब देखिए ये आपको सर की गोलाई के हिसाब से फंदे लेकर बनानी है। अब देखिए ये किन साइज के लिए मैं बना रही हूँ ये मैं दिखाने जा रही हूँ। ये देखिए 6.5 इंच का है, मतलब ये ऊपर और नीचे दो पार्ट है, इसलिए 6.5 इंच का डबल इस तरीके से ये आ जाता है। मतलब जिसकी सर की गोलाई 13 इंच है उसके लिए ये आराम से आ जाता है। और ये फ्लेक्सिबल भी होता है 1x1 का रिब डिजाइन की तरह, इसलिए ये देखिए 12.5, 13, 13.5, 14 जिसकी सर की गोलाई है उस तक ये आराम से आ जाता है फ्लेक्सिबल होने के वजह से। आप चाहे तो सर की गोलाई का इस तरीके से नाप लेकर किसी भी साइज में बना सकते हैं, किसी भी साइज का धागा और नीडल से फंदे कम ज्यादा कराकर। अब देखिए इसमें आप बेबी के लिए बनाना चाहते हैं तो दोनों साइड इधर और इधर आप डोरी बना सकते हैं। और डोरी बनाने के बाद नीचे गर्दन में आप टांग सकते हैं। कुरुसे से और सलाई से दोनों तरीके से आप डोरी बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको इस तरीके से खोलकर भी पहना सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये topi ka design मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ। अगर आपको भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो चैनल विजिट करके जरूर देखिएगा। ये बहुत ही कम धागे से बनकर आता है। ये 4 पलाई का पतला वाला धागा ले रही हूँ, एक गोला, इसी तरीके से दो गोला लेना है और इस तरीके से डबल करके 9 नंबर का सिलाई से मैं बिनाई बिन रही हूँ। और ये topi आप किसी भी साइज का धागा और नीडल लेकर बना सकते हैं। सिर्फ आपको सर की गोलाई के हिसाब से फंदे कम ज़्यादा करानी है और फंदे भी आप कोई भी तरीके से डाल सकते हैं जो तरीके से आपको आता हो। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसमें 74 फंदे डालने वाली हूँ। साइज का हिसाब से आप फंदे कम ज़्यादा करा कर बनाइएगा। इसमें मैं 4 भी मल्टीपल का फंदे लेकर 2 फंदे एक्स्ट्रा लेकर बना रही हूँ। ये topi आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं इसी तरीके से फंदे गड़बड़ करा कर। अब देखिए मैं इसका ऊपर बिन कर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना इस तरीके से, ये एक्स्ट्रा वाला फंदा है, यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। पैटर्न में देखिए 3 फंदा उल्टा, 1 2 और ये 3, 3 फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना, मतलब ये हमारा एक पैटर्न पूरा हो चुका है। 3 फंदा उल्टा और एक फंदा बिना बिना। फिर रिपीट करेंगे पैटर्न, 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, इस तरीके से, धागे पीछे और एक फंदा बिना बिना। इसी बात को आपको बार बार रिपीट करनी है। देखिए धागा आपने और 3 फंदा उल्टा बिनाई, 1 2 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, धागा आपने और 3 फंदा उल्टा बिना, 1 2 3। इस तरीके से धागे पीछे जिस तरीके से हम उल्टी बिने बिनते हैं उसी तरीके से इसको बिना बिना उतार देना है। अब फिर देखिए 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, फिर धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, इसी तरीके से आपको बनानी है पूरी सिलाई। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, एक फंदा बिना बिना, फिर 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, लास्ट का एक फंदा सीधा। इस तरीके से आपको बनानी है। यह हमारा एक रो पूरा हो चुका है। सीधी साइड से, बैक साइड से भी इसी तरीके से आपको बिनने हैं। 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना, 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना। पर आपको एक बात ध्यान देना है कि ये जो बिना बिना उतार रहे हैं ये हम 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में बनाएंगे। देखिए किस तरीके से बिनेंगे, मैं एक बार बिन कर दिखाती हूँ। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, एक फंदे ये उल्टा हो चुका है। अब देखिए ये बिना बिना फंदा है, इसको आपको बीच सेंटर में बनानी है 3 फंदा उल्टा का। देखिए एक फंदे, 2 फंदे और ये 3 फंदे, इस तरीके से 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में बिना बिना फंदे बनाएंगे। सिर्फ इतनी सी बात है। देखिए एक फंदा बिना बिना, 3 फंदे उल्टी बिनने के बाद इस तरीके से ये डिजाइन बनकर आता है। फिर धागा अपनी ओर। अब देखिए फिर इधर 3 फंदा उल्टा। अब देखिए ये सीधी साइड से जो बिना बिना फंदे हैं ये वो वाला है। तो देखिए ये 3 फंदे का एक फंदे में बीन चुकी हूँ, ये बिना बिना है, इसको आपको बीच सेंटर में बनानी है 3 फंदे उल्टी का। देखिए 2 में ये आ रहा है और ये 3 फंदा उल्टा बिनने के बाद फिर धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। इसी बात को हम रिपीट करते हैं आ रहे हैं। सीधी और उल्टी दोनों साइड से इसी तरीके से बनानी है। धागा आपने और 3 फंदा उल्टा, 1। अब देखिए ये सिर्फ आपको इतनी सी बात ध्यान देना है कि सीधी साइड से जो बिना बिना है उसको आपको 3 उल्टी का बीच सेंटर में बनानी है, 1 2 और ये 3, इस तरीके से बनाइएगा। ताकि पीछे और ये जो फंदे हैं इसको बिना बिना, 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना, 3 फंदा उल्टा, इसी तरीके से दोनों साइड से बीन लेना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए बनाती हूँ। देखिए जो बिना बिना फंदे हैं ये बीच सेंटर में आ रहा है 3 फंदे उल्टी का, इसी तरीके से आपको बनानी है। इतनी सी बात है, इतनी सी बात याद करने से आप ये पैटर्न आप किसी भी प्रोजेक्ट में डालकर बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर है। 1 2 3 इस तरीके से। फिर धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, बार बार इसी बात को रिपीट करेंगे। देखिए ये बिना बिना फंदे हैं सीधी साइड से और ये इस तरीके से धागा वाला आता है वो 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में 1, देखिए ये बीच सेंटर में 2 और ये 3, 3 फंदा उल्टा बिनने के बाद धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, धागा आपने और अब देखिए ये सीधी साइड से बिना बिना फंदे हैं, ये बीच सेंटर में 3 फंदे का बनानी है। देखिए 1 2 और ये 3। इस तरीके से धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर, लास्ट में 2 फंदे आ रहा है, 1 और ये 2। इस तरीके से आपको बनानी है। ये इसका बैक साइड है। अब देखिए इसका ऊपर सीधी साइड से बिनेंगे। इसी बात को रिपीट करनी है। दोनों साइड से 3 फंदा उल्टा बिनाई और एक फंदा बिना बिना, फिर 3 फंदा उल्टा बिनाई, एक फंदा बिना बिना। इसी बात को सिर्फ रिपीट करनी है। अब देखिए इसी तरीके से हम बिनेंगे। अब देखिए ये बैक साइड से जो बिना बिना फंदा है ये इस तरीके से सीधी साइड में 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में इस तरीके से बनानी है। 1 2 3, फिर 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना, फिर 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना। इसी बात को रिपीट करते हुए बनाएंगे। 1 2 3, फिर एक फंदा बिना बिना। अब देखिए मैं इसी बात को फिर एक बार बीन कर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर, 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, इस तरीके से धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। अब देखिए एक बार ये डिजाइन सेट होने से आपसे आप बनकर आता है। अब देखिए बैक साइड से ये सीधी है और 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में आ रहा है। सिर्फ इतनी सी बात है और आराम से ये बनकर आता है। 1, अब देखिए ये 2 वाला है और बैक साइड से बिना बिना फंदा है, 2 और ये 3। इस तरीके से बीच सेंटर में बिना बिना फंदे आता है। अब देखिए इधर भी इसी तरीके से बनकर आ रहा है। 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में बिना बिना फंदा, फिर धागे पीछे लेकर जाना है, एक फंदा बिना बिना, फिर धागा अपनी ओर, 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। एक फंदा, 2 फंदा, 3 फंदा, इस तरीके से 3 फंदे में ये बिना बिना आ रहा है। एक देखिए ये 2 3, इस तरीके से, फिर धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, लास्ट का एक फंदा सीधा, इस तरीके से आपको बनानी है। ये सिर्फ दोनों का डिजाइन है, सीधी और उल्टी दोनों साइड से एक ही बात को रिपीट करनी है। देखिए बैक साइड से भी इसी बात को रिपीट करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना, 3 फंदे उल्टी का बीच सेंटर में इसको बनानी है, जो बिना बिना फंदे हैं उसको। अब देखिए ये बिना बिना फंदे हैं, एक फंदे उल्टी हो चुका है। अब देखिए 2, देखिए नीचे में ये धागा है जो बिना बिना फंदे हैं उसका, और ये 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। अब देखिए इसी बात को आपको सिर्फ रिपीट करनी है। 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर, 3 फंदा उल्टा, 1 2 और ये 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। इसी बात को आपको बार बार रिपीट करनी है। दोनों साइड से इसी तरीके से बनाएंगे और ये बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर आता है। बार बार इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बिनना है। ये बॉर्डर की तरह डिजाइन बनकर आता है।
3 फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे एक फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर 3 फंदा उल्टा, 1 2 3, धागे पीछे एक फंदा बिना बिना। ये डिजाइन सेट हो चुका है। अब देखिए लास्ट में 2 फंदे हैं, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा। इस तरीके से आपको बनानी है। बार बार आप हम इसी बात को रिपीट करेंगे, 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना। अब देखिए ये डिजाइन भी ये साफ साफ नज़र आ रहा है। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। ये 1 बाई 1 का रिब डिजाइन तरह बनकर आता है। बॉर्डर का इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना। इसी तरीके से इधर साइड भी 3 फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बिना। देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए मैं इतनी बीन चुकी हूँ। ये साइज़ का हिसाब से कम ज़्यादा बीन सकते हैं। ये 6.5-7 इंच का आसपास में मैं बना रही हूँ। ये मेरा बच्चा का साइज़ का है और ये इस तरीके से फोल्ड करना है। ये आप फोल्ड भी कम ज़्यादा कर सकते हैं और बिना फोल्ड के भी ये बना सकते हैं। अगर आप बड़े के लिए बनाना चाहते हैं तो ये topi इस तरीके से जितनी आपको लंबाई आवश्यक है उतनी बनाने के बाद इसका ऊपर घटाई कर सकते हैं। घटाई में आपको इसका ऊपर लंबाई पूरी होने के बाद 2 फंदे 2 का 1, इस तरीके से 2 फंदे 2 का 1, 2 फंदे 2 का 1, इस तरीके से घटाते हुए इसका ऊपर का फंदे बंद करके ये डिजाइन डालकर बड़े के लिए topi बना सकते हैं। अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 18 दूनी 36 प्लस 1, मतलब इसमें हम एक्स्ट्रा फंदे ले रहे थे एक फंदे, इसलिए इधर भी एक फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे। 18 दूना 36 प्लस 1 करके 37 फंदे। देखिए इधर भी 37 फंदे आपको लेना है। दोनों साइड हम एक एक फंदे एक्स्ट्रा ले रहे थे 4 की मल्टीपल का हिसाब से फंदे लेने के बाद, इसलिए इधर साइड मैं मार्कर लगा रही हूँ। अब देखिए इधर भी 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 18 दूनी 36 प्लस 1 करके 37। इस तरीके से दोनों साइड 37 37 फंदे आपको रखना है। मतलब हम टोटल फंदे को दो भाग में लगा रहे हैं। जितनी भी आप फंदे ले रहे हैं इसी तरीके से दो भाग लगाइएगा इतनी बीनने के बाद। अब देखिए यहाँ से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सीधी साइड से सीधी बीनती हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से बनाते हुए आ रही हूँ यहाँ तक सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए। अब देखिए ये मार्कर तक आने के बाद यहाँ से आपको पलट कर बीनने हैं। दूसरी साइड इस तरीके से पलट लेना है और पलट लेने के बाद फिर इसका बैक साइड से उल्टी बिनाई बीनेंगे। फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे उल्टी बिनाई।
देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। ये इसका बैक साइड है, मतलब यहाँ से यहाँ तक हम शॉर्ट रो बिनाई बिनेंगे। सीधी साइड से सीधी बिनते हुए फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे सीधी सीधी और बैक साइड से उल्टी बिनाई बिनते हुए बनानी है। इस तरीके से बैक साइड से उल्टी और सीधी साइड से सीधी। अब देखिए ये मैं इतनी बीन चुकी हूँ। अब देखिए ये डिज़ाइन चेंज करके भी आप बना सकते हैं। डिज़ाइन बनाने के बाद सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर इतनी बनानी है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 और ये 14 सीधी का डिजाइन मैं इसमें बना रही हूँ। इस तरीके से मैं इसमें 14 रो बीन रही हूँ। ये साइज का हिसाब से कम ज़्यादा आप बीन सकते हैं, कान का आकार छोटा और बड़ा बनाने के लिए। तो देखिए ये मैं बेबी के लिए बना रही हूँ, इसलिए यहाँ से कटाई दिखा रही हूँ। 1 2 3 4 और ये 5, 5 फंदे इस तरीके से सीधी। देखिए ये एक्स्ट्रा वाला है। देखिए 1 2 3 4, 4 फंदे बिनने के बाद हम 2 फंदे 2 का 1 बनाएंगे। इस तरीके से आपको कटाई करनी है। अब देखिए फिर इसी बात को रिपीट करेंगे। 4 फंदा सीधा, 1 2 3 और ये 4, 4 फंदे बिनने के बाद फिर 2 फंदे 2 का 1। बार बार हम इसी बात को रिपीट करेंगे। फिर से 4 फंदे, 1 2 3 और ये 4, 4 फंदे बिन लेना है और फिर बना देना है 2 फंदे 2 का 1। फिर 4 फंदे बिनना है, 1 2 3 और ये 4, फिर 2 फंदे 2 का 1। इसी तरीके से आपको बना लेना है। अब देखिए फिर मैं इसी बात को रिपीट करते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। 2 फंदे 2 का 1 हो चुका है। 1 2 3 और ये 4, 4 फंदे इस तरीके से बिनना है और लास्ट का 2 फंदे 2 का 1। इस तरीके से सीधी साइड बिनने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से बिनते हैं। बैक साइड से इसका ऊपर देखिए फर्स्ट फंदा आपको इसी तरीके से बिना बिना उतार लेना है और बाकी का फंदे उल्टी बिनाए। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसका ऊपर बिनती हूँ, बैक साइड से उल्टी बिनाई बिनते हुए अभी मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। और देखिए इसका सीधी साइड से फिर इसका ऊपर कटाई करनी है। कटाई में देखिए 3 फंदा सीधा, ये एक्स्ट्रा वाला है, यहाँ से गिनेंगे। देखिए 3 फंदे बिनने हैं, 1 2 3, मतलब ये एक्स्ट्रा वाला है। 3 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का 1, इस तरीके से। फिर 3 फंदे बिनने हैं, 1 2 3, फिर 2 फंदे 2 का 1, मतलब घटाई का आगे का फंदे लेकर आपको 2 फंदे 2 का 1 बीन लेना है। तरीके से बीनने से ये तिरछी घटाई का डिजाइन बनकर आता है। 4 फंदे बीनने के बाद 2 फंदे 2 का 1, फिर 3 फंदे बीनने के बाद 2 फंदे 2 का 1। देखिए 3 फंदे बीनने के बाद घटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का 1 इस तरीके से। फिर 3 फंदे बीनने हैं, 1 2 3, फिर 2 फंदे 2 का 1, कटाई का आगे का फंदे लेकर कटाई करनी है। फिर 3 फंदे बीनने हैं, 1 2 3, फिर 2 फंदे 2 का 1, फिर 3 फंदे बीनने हैं, 1 2 और ये 3, लास्ट का 2 फंदे 2 का 1। इस तरीके से आपको बनानी है। सीधी साइड से मैं आपको दिखा रही हूँ, सीधी साइड से इस तरीके से तिरछी कटाई आ रहा है। बैक साइड से देखिए, बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना और फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। बैक साइड ये पूरा हो चुका है। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से, सीधी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना ये एक्स्ट्रा वाला है। अब देखिए सिर्फ हम 2 फंदे बिनेंगे, 1 और ये 2, 2 फंदे बिनने के बाद ये घटाई का फंदे देख रहे हैं, इसका आगे का फंदे लेकर फिर 2 फंदे 2 का 1 इस तरीके से। फिर 2 फंदे बिनेंगे, 1 और ये 2, फिर कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का 1, इसी तरीके से कटाई करते हुए आपको बीनना है। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। इस तरीके से तिरछी डिजाइन इसमें भी बन रहा है, 1 2, फिर लास्ट में 2 फंदे 2 का 1, इसी तरीके से आपको बनानी है सीधी साइड से। अब देखिए इसका बैक साइड से, फिर बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना और यहाँ से फिर आपको उल्टी बिनाई बीन लेना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। अब देखिए बैक साइड से उल्टी बिनाई बिनने के बाद इसकी सीधी साइड से फिर इसका ऊपर कटाई करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना इस बार हम एक फंदे सिर्फ बिनेंगे, ये एक्स्ट्रा वाला है। एक फंदे बिनने के बाद कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का 1 इस तरीके से, फिर एक फंदे बिनना है और फिर 2 फंदे 2 का 1, कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का 1, इसी तरीके से आपको बीनना है। अब देखिए इधर मैं कटाई कर चुकी हूँ, फिर एक फंदे बीनने हैं, लास्ट का 2 फंदे 2 का 1, इस तरीके से आपको बनानी है। और फिर पलटनी है बैक साइड। बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से इस तरीके से बीनने के बाद अब देखिए सीधी साइड से फिर इसका ऊपर फर्स्ट फंदा बिना बिना, देखिए घटाई का आगे का फंदे लेकर आपको 2 फंदे 2 का 1 बीन देना है इस तरीके से। अब देखिए ये घटाई का आगे का फंदे है, इसलिए इधर भी 2 फंदे 2 का 1 इसी तरीके से बनाएंगे, 2 फंदे 2 का 1 बीनते हुए। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए आ रही हूँ, 2 फंदे 2 का 1, फिर 2 फंदे 2 का 1, इसी तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए लास्ट में ये 7 फंदे रहने के बाद इसका ऊपर का आपको फंदे बंद करनी है। ये इस तरीके से डिजाइन बनकर आता है।
अब देखिए इसका ऊपर का मैं फंदे बंद कर रही हूँ। फंदे बंद करने के लिए सुई लेना है और ये नीडल निकाल लेना है और सारी फंदे सुई का ऊपर चढ़ा देना है। देखिए इस तरीके से, और इधर साइड आपको गांठ लगा देना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए इधर का मैं सुई निकाल रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से फिर यहाँ से आपको धागा डालकर बीनने हैं। जिस तरीके से ये वाला बनाए थे उसी तरीके से बनाएंगे। इसके लिए ये मार्कर निकाल देना है और यहाँ से आपको धागा डालना है। तो देखिए इस तरीके से धागा लगाएंगे और फिर सीधी साइड है इसका, इसलिए ये धागा एक दो बार लक लगाएंगे और सारी फंदे सीधी सीधी बनाएंगे। तो देखिए इसी तरीके से सीधी सीधी बिनते हुए बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे सीधी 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 साइड से इस तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बनाने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से बिनते हैं। फिर हम जिस तरीके से ये वाला बनाए थे उसी तरीके से आपको बनानी है, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बीनती हूँ, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बिना का लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिना बीनते हुए। अब देखिए ये लास्ट का एक फंदे है, इसको आपको बीनना है और ये धागा टाइट कर लेना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए जितनी हम इस इधर बनाए हैं उतनी इधर भी बनानी है। इसी तरीके से सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बुनकर। आप चाहे तो ये डिज़ाइन की जगह किसी भी डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। डिज़ाइन दूसरी डालने के बाद इसका ऊपर इसी तरीके से कटाई करिएगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 14 सीधी का डिजाइन होने के बाद अब देखिए इसका ऊपर कटाई करनी है। अब देखिए कटाई किस तरीके से करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना ये एक्स्ट्रा वाला है, यहाँ से आपको 4 फंदे बिनने हैं। 1 2 3 4, 4 फंदे बिनने के बाद अब देखिए ये एक्स्ट्रा वाला है, 4 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक बना लेना है इस तरीके से। फिर 4 फंदे बिनना है, 1 2 3 और ये 4, 4 फंदे बिनने के बाद फिर बनाएंगे 2 फंदे 2 का एक। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए इधर मैं कटाई कर चुकी हूँ। फिर 4 फंदे 1 2 3 और ये 4, 4 फंदे बिनने के बाद फिर 2 फंदे 2 का एक, इस तरीके से आपको बनानी है। मतलब हम जिस तरीके से ये वाला बनाए हैं उसी तरीके से बनाएंगे। इसी तरीके से कटाई करनी है। 4 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर 3 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर 2 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर 1 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर लास्ट में हम 2 फंदे 2 का एक, 2 फंदे 2 का एक करते हुए बनाएंगे।
जिस तरीके से इधर का बनाया है उसी तरीके से मैं इधर बनाती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से बना रही हूँ, जिस तरीके से ये वाला बनाए हैं उसी तरीके से बनानी है। अब देखिए इसी तरीके से 4 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर 2 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक, फिर 1 फंदे बिनने के बाद 2 फंदे 2 का एक। अब देखिए लास्ट में 2 फंदे 2 का एक, 2 फंदे 2 का एक करते हुए बीनना है। अब देखिए मैं इसका ऊपर बीन कर दिखाती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये कटाई का है, कटाई का आगे का फंदे लेकर हम घटा रहे हैं 2 फंदे 2 का एक। अब देखिए ये कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का एक, इसी तरीके से आपको बीनना है। कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का एक, फिर कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का एक, फिर कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का एक, फिर कटाई का आगे का फंदे लेकर 2 फंदे 2 का एक। इसी तरीके से आपको बनानी है। लास्ट में 2 4 6 प्लस 1 करके 7 फंदे हैं। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका ऊपर का फंदे बंद करने के लिए सुई में आपको धागा लगानी है और फंदे आपको बंद करनी है। तो देखिए इस तरीके से मैं सुई निकाल रही हूँ, सारी फंदे सुई में चढ़ा रही हूँ और इधर साइड आपको नट लगानी है। इस तरीके से नट लग जाता है। अब देखिए ये सीधी साइड से इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये आपको इस तरीके से पलट लेना है और पलटने के बाद दोनों साइड का किनारा के भाग लेकर आपको सिलाई करनी है, यहाँ से यहाँ तक। फिर इधर भी ये पलट लेना है और यहाँ से यहाँ तक आपको सिलाई करनी है। यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और फिर बाद में ये नीचे का हिस्सा सिल लेना है। अब देखिए सिलने के लिए ये ऊपर का साइड जो हम गांठ लगा रहे थे उसमें आप एक दो बार इस तरीके से सिल सकते हैं पक्का बनाने के लिए, और नट भी लगाइएगा। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का भाग सिलने के लिए दोनों साइड का एक चेन लेना है। अब देखिए बाएं साइड का एक चेन लेना है और दाएं साइड का एक चेन। तो देखिए इधर का ये चेन लेना है और इधर का ये चेन, दोनों साइड का हम फर्स्ट फर्स्ट चेन लेंगे। देखिए ये वाला और इधर का ये वाला, इस तरीके से आपको सिलाई करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सिलाई करती हूँ, इधर का ये और ये इधर का ये। अब देखिए इस तरीके से यहाँ तक आपको सिलाई करनी है। अब देखिए यहाँ तक सिलाई करने के बाद ये धागा आप टाइट कर सकते हैं और नट भी लगा सकते हैं। अब देखिए इसी तरीके से इधर साइड का यहाँ से यहाँ तक सिलाई करनी है। अब देखिए यहाँ तक मैं सिलाई कर चुकी हूँ, इसलिए ये धागा कुर्सी से लग करती हूँ। तो देखिए ये मैं लग कर चुकी हूँ। अब देखिए यहाँ से सिलाई करनी है इस धागे से।
यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। अब देखिए इधर का ये वाला लेना है गांठ वाला और इस तरीके से, फिर इधर का एक चेन और इधर का एक चेन इस तरीके से लेना है और फिर सील देना है। इसी बात को हम बार बार रिपीट करेंगे। दोनों साइड का एक एक चेन लेते हुए इसका ऊपर सिलाई करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से सिलाई करते हुए ऊपर तक आ रही हूँ। तो देखिए यहाँ तक आपको सिलाई करनी है। देखिए यहाँ तक सिलाई करने के बाद दोनों साइड का कान का हिस्सा इस तरीके से लेना है और एक आपस में आपको जोड़ लेना है और नट लगा देना है। अब देखिए ये सीधी साइड से इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है और डोरी से आपको इधर साइड बांध लेना है। तो देखिए मैं ये डोरी लगा रही हूँ, इस तरीके से आपको लगा देना है और बैक साइड में इसको टाइट करके देखिए इसका बैक साइड से आपको इसको टाइट कर लेना है और टाइट करने के बाद इसका ऊपर एक दो बार नट लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से टाइट करके नट लगाइएगा। ये इसका बैक साइड है, बैक साइड से मैं आपको दिखा रही हूँ। अब देखिए ये इसका बैक साइड है और ये सीधी साइड, और इसका ऊपर आप किसी भी चीज़ लगाकर सजा सकते हैं। ये topi आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं। सर की गोलाई का हिसाब से आपको फंदे लेना है। इस तरीके से गोल में सर की गोलाई नाप लेना है और उसी का हिसाब से आप फंदे डालनी है। ये किसी भी साइज का धागा और नीडल से आराम से बनकर आता है। ये आप आसानी से किसी भी साइज में किसी भी साइज का धागा और नीडल से बना सके, इसलिए मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। बहुत ही सुंदर बनकर आता है, आप भी जरूर ट्राई करें दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए ये topi पहनने के बाद भी बहुत ही सुंदर नजर आता है। जितनी खींचेंगे ये उतनी सुंदर डिजाइन इसमें नजर आता है और बहुत ही फ्लेक्सिबल भी बनता आता है। आप चाहे तो इधर नीचे में डोरी डालकर भी आप बना सकते हैं। दोनों साइड इस तरीके से डोरी डालनी है और नीचे गर्दन में आपको बांधना है इस तरीके से। बहुत ही सुंदर ये topi का design आज मैं आपसे शेयर कर रही थी। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट मेरा Dipa knitting चैनल में काफ़ी सारा है। आप चाहे तो इसको इस तरीके से खोलकर भी पहना सकते हैं बच्चे के लिए। ये खरगोश वाला topi का design है। आज का ये खरगोश वाला topi का design आपको कैसा लगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।